धनुराशिवालों, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय भगवान श्री राम, मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल दोस्तों, ये एक गलती बे सहारा करने वाला है, अब आपके जीवन में एक और खुश करने वाले हैं, जी हाँ, ये सबक जीवन भर याद रहेगा, आज मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अपनी खुशी काबू में रख नहीं पाओगे, जितना भी आपने किसी के लिए आंसु बाहाया है, तो उन्हें भी उतना ही पच्छताना पड़ेगा, देखिए दोस्त कर दिल को बड़ी सुकून मिलने वाला है, स्वयम श्री राम जी ने बताया है कि आपकी जिंदगी में परेशानी क्यों चलता है, आखिर इतना दुश्मन क्यों आपके लिए बनता है, और रुपए का तो घर में आना बंद भी हो चुका है, जिस प्रकार से आप मेहनत करते हो तो ऐसा रकम भी नहीं मिलता है, तो दोस्तों इनके अलावा जितने भी अन्य समस्या है तो उनका खुलासा होगा, और हमें उम्मीद है कि आप इन्हें अंत तक जरूर सुनेंगे, भगवान श्री राम जी किसी भी इनसान के कहने का मुताबिक नहीं करते हैं, वे तो मतकार से कम नहीं है, हम कहते हैं कि भगवान तो सब के कल को बदलना चाहते हैं, तब ही तो हमारा भविश्य पार करने में टेंशन नहीं होता है, ये जो अगले दो दिनों के अंदर बहुत शानदार समाचार भी आपको मिलने वाला है, खुल कर कहा जाए, तो आपकी कि भगवान के संकेत को मान लेने से कितना ज्यादा फाइदा होता है, दोस्तों सीधे चंद्रमाने आपकी राश्य पर आने का अनुभव भी दे रहे हैं, जिसका असर पूरा किसमत पर पड़ेगा, और अगले दो दिनों में मोटी मोटी पैसों के बंडल आपके परिवार पर आने वाला है, अचानक से यह कानों पर सुनोगे तो घबरा मत जाना, हम जो कह रहे हैं तो हमें पता है कि बहुत सारे इंसान उन्हें सुनकर ही नजर अंदाज कर दिये होंगे, लेकिन आप सभी से इतना ही रिक्वेस्ट है कि जानकारी को हलके में मत लेना, बड़ी ही जानकारी को इकठा करने के बाद हम आपके लिए स्वयम तयार करके लाते हैं, और यह वीडियो आपकी कुंडली के द्वारा हम बनाते हैं, जिसमें आपके भग्य की कुछ बातें भी हम आपको बताएंगे, और आने वाले दो दिनों में कितना आगे आप बढ़ने वाले हो तो उनका भी चर्चा किया गया है देखिए दोस्तों, सब का वक्त कुछ न कुछ कामों में जरूर बिताया जाता है लेकिन आज भगवान की कृपा से आपकी आँखों के सामने यह संदेश गया तो इन्हें देख लेना सिर्फ एक बार और करना कुछ नहीं है बस सुनते जाओ कि श्री राम जी आपके लिए क्या खुश खबरिया देने वाले है और सोचने की बात ये है कि कर्म का भी खेल देखना पड़ेगा तुम्हारे दुश्मन ने जो किया था तो उन्हें सजा भी मिल रहा है कभी कभी हमारी एक भूल चूक पूरे परिवार को शामिल कर लेता है इसलिए सावधान भी आप हो जाओ नहीं तो भगवान का मौका और समय दोनों ही निकल जाएगा आखिर आप भी अपने किसमत से गलतियों को कैसे मिटाएंगे तो उनका उपाय भी हम बताएंगे और इन्हें करने से सफलता और धन दोनों ही मिलना जारी हो जाएगा भगवान तो दोबारा से आपको चमकाना चाहते हैं आपके हाथों से शायद बहुत इंसान का कल्यान भी हो रहा है लेकिन आप अंजान हो इसलिए तो श्री राम जी आपको जो देने वाले हैं उन्हें देखने के बाद सारे आस पडोस अगल बगल एवं रिष्टेदार जलने लगेंगे धन का कामना किसी से मत करना अगले दो दिनों में आपके घर भर जाएंगे और इस आशीरवाद को आप अपने मन में एक जगह बना कर रखने वाले हो हर हमेशा आप श्री राम जी को बड़ी भक्ती से मानने लगोगे और ऐसा ही कुछ होगा यह घटना के बारे में बस सुन लेना और किस कारण से आपको नौकरी की भी प्राप्ती नहीं होती है और व्यापार में इंकम बढ़ने के अलावा कम हो रहा है तो सभी जानकारी सुनने से पहले दोस्तों हम पर्सनल आपको कह रहे हैं अगर मन करे तो हमारे बात को मान लेना वीडियो बनाने में हमारा प्यार भी लगता है तो दोस्तों जल्दी से अपने भी हाथों से वीडियो को एक लाइक तो अवश्य ही कर देना और कमेंट बॉक्स में जाकर के जै भगवान श्री राम जी का नारा पूरे तीन बार इच्छा से लगा देना फिर देखना कि इश्वर आपके इस कल्युक जीवन को के से सुन्दर जीवन में बदल देंगे अगर कहा जाए तो इन कार्य का लाभ भी आप ले पाएंगे सबसे जरूरी बात की जो जातक हमारे इस चैनल पर नए हैं और वह सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए बना कर ला सके तो चलिए मेरे प्यारे साथियों अब जानकारी को प्रारंभ कर लेते हैं दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले या दो दिनों के भीतर आप सभी को अपने जीवन काल में हर एक गलत कारियों को करने से बच कर रहना पड़ेगा कोई भी ऐसा गलत कार्य आप बिलकुल भी ना करें जो कि आपको आने वाले भविष्य में नुकसान एवं परेशानी का सामना करना पड़े क्योंकि दोस्तों आज की गलती का सजा हमें कल मिलता है आज अगर हम कोई गलती करेंगे तो उस गलती का सजा हमें अपने आने वाले भविष्य जीवन में प्राप्त होता है या फिर बिना वजह के जिंदगी में किसी को ना रुलाए, किसी को तकलीफ ना दें, किसी के साथ कुछ बुरा व्यवहार ना करें। हमेशा जीवन में जितना हो, सभी के साथ आप लोग अच्छे व्यवहारिक्ता रखें। हमेशा जीवन में सभी को खुशियां दें, सभी के साथ खुशियां बाटें, तो आपको भी जीवन में हमेशा खुशियां मिलती रहेगी, और अगर आप लोग अपने जीवन काल में हमेशा इस प्रकार का कर्म करते हैं, तो ईश्वर की कृपा हमेशा आप सभी के उपर बने क्योंकि दोस्तों, अच्छे कर्म करने वालों के साथ कभी कोई बुरा नहीं होता है, और जीवन में जो आपने हमेशा अच्छाई का साथ दिया है, हमेशा जो आपने अच्छा कर्म किया है, हर लोगों को जो आप हमेशा अपना मानते हैं, हर लोगों के साथ जो अपने जीव जो आप खड़े हुए हैं, वह जीवन में जो हमेशा अपने अच्छे कर्म किये हैं, तो उन्हें अच्छे कर्म का फल. अब भगवान प्रभुराम जी, इन दो दिनों के भीतर आप सभी को देने वाला है. मित्रों बता दे कि जिन्दगी में अच्छा करोगे तो अच्छा मिलेगा, क्योंकि ईश्वर हमेशा कहता है कि भला करने वालों के साथ कभी बुरा नहीं होता है, और आप जीवन में जो हमेशा अच्छा किये हुए हैं, तो आपको अपने जीवन में उन्हें अच्छाई का फल है, इस समय प्राप्त होने वाला है, और इन दो दोनों के भीतर आपकी अच्छाई के कारण आपके जीवन में एक अच्छा जीवन प्राप्त होने वाला है, क्योंकि प्रभु राम जी आपके अच्छे कर्म को देखकर आपके उपर महर्बान हो चुके हैं, और प्रभु राम जी का क्रिपा द्रिष्टि छाया पड़ जाती हैं, तो वह व्यक्ति अपने आप में एक अच्छी जिन्दगी जीते हैं, उन्हें जिन्दगी में हमेशा सुख मिलते हैं, और उनके जो दुख भरी जिन्दगी हैं, दोस्तों, वह सभी दूर हो जाते हैं, और इन दो दिनों के भीतर आप सभी के जीवन काल में भी कुछ ऐसा ही होगा, भगवान राम जी की क्रिपा से आपके जीवन से हर दुखों का अब दोस्तों सत्यानाश होने वाले हैं, जिन्दगी में जो आपका दुख भरी समय चल रहा है, तो वह अब खुशियों में और सु दलती हो गई, नजर आएंगे, जीवन की हर एक सुख आप सभी को मिलने लगेंगे, क्योंकि दोस्तों, अगर देखा जाए, तो सुख को पाने के लिए अपने जिन्दगी में बहुत मेहनत किया है, आप दोस्तों, तडप तडप कर जिन्दगी में हर एक बुरे दौर को द सम्रिध्ध शान्ती और खुशियां देने वाले हैं, आप अपने जीवन काल में जो अशान्ती का अनुभव कर रहे थे, तो वह अशान्ती अब आपकी जिन्दगी में शान्ती की तरह प्रदर्शन करने वाली हैं, क्योंकि दोस्तों, आपके जीवन की हर एक अशान्ती को जैसे कि अगर आप लोग जीवन में काम धंधे को लेकर परेशान थे, दोड़ धूप कर रहे थे, आप दोस्तों यहां वहां कर रहे थे, लेकिन फिर भी आपका कोई काम नहीं पूरा हो रहा था, जिस कारण से आप जीवन में बहुत परेशान थे, शांति आपको बिल्कुल जीवन में धन व्रिद्ध के काफी अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, अगर आप लोग करियर कारोबार करते हैं, तो आपको अपने कारोबार में अच्छे आमधनी प्राप्त होंगे, जिस वजह से आपके धन भाव में व्रिद्ध काफी अधिक होगी, और आपकी आर्थ भाव में काफी अधिक वृध्ध देखने को मिल सकती हैं, जिस कारण से आप सभी का मन काफी खुश दिखाई देंगे, और परिवार में अगर किसी बात की चिंता आपको सता रही थी, या फिर आप अपने संतान की भविश्य को लेकर किसी प्रकार का चिंता में डूबे और यहां तक कि अगर घर परिवार में किसी के साथ कोई प्रॉब्लम चल रहा है, तो उसका भी इस समय समाधान निकल जाएंगे, जिस कारण से वह व्यक्ति भी काफी खुश दिखाई देंगे, और वहीं अगर परिवार में किसी का विवाह तय नहीं हो रहा था, तो उन्ह भी खुश खबरी मिलेंगे, उनका विवाह अच्छे और वरवधू के साथ होगा, जो कि उन्होंने भी नहीं सोचा होगा, और नौकरी करने वाले जातकों को इस समय जीवन में अच्छे खासे लाभ देखने को मिलेंगे, जिस वजह से मन दिन भर काफी खुश रहेंगे औ और वही पहले से चल रहे मित्रता, प्रेम, संबंध में तबदील हो सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, तो आईए, अब जानते हैं उपाय के बारे में, कि आपको अपने जीवन की और सभी परेशानियों को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए, जो परेशानी आपकी जिन्दगी से पीछा नहीं है, रहा है, तो आपको कौन से ऐसे मंत्र का जाप करना है, तो ध्यान से इस उपाय को सुनिएगा, और अपने जीवन में जरूर अपनाएगा दोस्तों, इस राश्य के सभी जातक, रविवार के दिन एक कटोरी में, गंगा जल या पानी लेकर, राम रक्षा मंत्र उं, श्री हरीं क्लीं राम चंद्राय, श्री नमह मंत्र का जाप करें, इसके बाद इस जल को घर के सभी कोने में छिड़क दें, इससे घर का वास्तु दोश, भूत प्रेत, तंत्र बाधा आदी समाप्त हो जाते हैं, और यहां तक कि घर परिवार के जिन्दगी की हर एक क्षेतर की परिशानी दूर हो जाते हैं, तो इस उपाय को ध्यान से जरूर कीजिएगा, बहुत ही लाभधायक है